सुखी और सम्रिद्ध जीवन पाने में वास्तू शास्त्र के कुछ नियम बहुत कारगर साबित हो सकते हैं। यदि वास्तू के कुछ आधार भूत नियमों का ही पालन घर में कर लिया जाए तो बहुत लाप पाया जा सकता है। इसमें घर में सकरात्म कूर्जा और सुक सम्रिद्धी बढ़ती है। आई कुछ ऐसे आसान नियमों के बारे में जानते हैं। पूजा घर मन की शांती, सकरात्मा और घर के लोगों की तरक्ति के लिए पूजा घर हमेशा घर के उत्तर पूर यानि की इशान कोल में होना चाहिए। क्योंकि ये देवताओं का इस्थान होता है साथ ही ध्यान रखे कि पूजा घर के उपर नीचे सीड़ी टॉलेट या की चन्ना हो। साफ सफाई घर में हमेशा साफ सफाई रखें च्योंकि घर में लगे मकडी के जाले, धूल, गंदगियों कई वासू दोश पैदा करती हैं घर की बादरूम को भी हमेशा साफ रखें घर का मुख्ध द्वार हमीशा साफ रखें, साथी दर्वाजे अच्छी सिती में हो, उन्हें खोलते या बंग करते समय आवाज नाए, नहीं उनका पेंट उखड़ा हो सुभा, सुभा, शाम, कपूर जलाएं, घर में सुभा और शाम को कपूर जलाना कई वासु दोशों का नाश करता है, इसलिए उपाय रोजाना जरूर करें, इससे घर में सकरात्मक्ता और सुक सम्रती रहती है सुने की दिशा कभी भी दक्षिन दिशा की ओर पैर करके ना सोय ऐसा करना सिहत पर बुरा असा डालता है, दक्षिन दिशा की ओर स्विर रखना अच्छा होता है देश दुनिया की हर अबडेट बाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें